हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग दोस्तों। G.S WALE BHAIYA आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करते हैं। तो दोस्तों हम लोग पॉलिटी का सेक्शन पढ़ रहे थे। पॉलिटी में हम लोग संसद की सामान्य कार्यवाही पढ़ चुके थे। अब ये संसद की साधारण विधायी कार्यवाही होगी। मतलब सामान्य कार्यवाही में हम लोगों ने संसद के सत्र, सत्रावसान और विघटन मतलब अनुच्छेद पचासी पढ़ लिए थे और उसमें संसद के जो सुबह ग्यारह से शाम के छह बजे तक जो उसकी समस्त कार्यवाहियां होती हैं, प्रश्नकाल, शून्यकाल, ये सब होता है। जैसे प्रश्नकाल में ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तारांकित, अतारांकित, अल्प सूचना के प्रश्न, शून्यकाल होता है। अनेक प्रकार के प्रस्ताव उसमें प्रस्तुत किए जाते हैं, ध्यानाकर्षण प्रस्ताव, अविश्वास प्रस्ताव, निंदा प्रस्ताव, विश्वास प्रस्ताव, लेकिन स्थगन प्रस्ताव, ये सारी चीजें हम लोग काफी डिटेल से मिनिमम समय में कवर कर चुके हैं। अब वो संसद की साधारण सामान्य कार्रवाई थी। अब यहां पर हम लोग पढ़ते हैं संसद की साधारण विधायी कार्रवाई। विधायी कार्रवाई में विधि बनाने की क्या प्रक्रिया होती है, ये चीजें शामिल होती हैं। विधायी कार्यवाही में दोस्तों आ जाती है विधि बनाने की प्रक्रिया। ये पढ़ेंगे कैसे विधि बनाई जाती है। ठीक, तो अनुच्छेद एक सौ सात में निहित है संसद द्वारा नियमों का निर्धारण किया गया विधि बनाने के संबंध में। मतलब संसद किस प्रकार से कानून बनाएगी उसका अनुच्छेद एक सौ सात में वर्णन है। और नॉर्मल हम लोग ये देखते हैं कि कोई विधेयक होता है, किसी मंत्री के या सदस्य के द्वारा प्रस्तुत किया जाता है। विधेयक कहां प्रस्तुत किया जाएगा? सदन, मतलब संसद में प्रस्तुत किया जाएगा। मतलब दोनों संसद के संसद के दोनों सदनों से पास होकर के राष्ट्रपति के पास जाता है। राष्ट्रपति अनुमति जब दे देते हैं तो वो कानून बन जाता है। ये नॉर्मल एक ओवरऑल की प्रक्रिया है। अब इसके भीतर हम लोग जाते हैं और ये देखते हैं कि कोई भी विधेयक जो होता है, ये जो विधेयक है ये दो प्रकार का होता है। मतलब विधेयक कौन प्रस्तुत कर सकता है? या तो मंत्री प्रस्तुत कर सकता है या संसद का कोई भी सदस्य प्रस्तुत करता है तो मंत्री ना हो। तो जो विधेयक मंत्री द्वारा पेश किया जाता है उसे कहते हैं सरकारी विधेयक। तो सरकारी विधेयक क्या होता है? ऐसा विधेयक जो मंत्री के द्वारा प्रस्तुत किया जाता है सरकारी विधेयक होता है। और निजी विधेयक क्या होता है? मंत्री के अतिरिक्त सदन का कोई भी सदस्य यदि कोई विधेयक प्रस्तुत करता है तो उसे कहते हैं निजी विधेयक। बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा जाता है। विधेयक पेश होने से पहले सदन की अनुमति आवश्यक है। अब कोई भी विधेयक पेश होगा, हम लोग पहले पढ़ चुके हैं जब लोकसभा अध्यक्ष पढ़ रहे थे, तो किस विधेयक को स्वीकार करना है, किसको नहीं स्वीकार करना है, किसको बोलने का समय देना है, किसको बोलने का क्रम निर्धारित करना है, कम समय देना है कि ज्यादा समय देना है, ये लोकसभा अध्यक्ष का अधिकार था। मतलब सदन के विशेषाधिकारों में भी हम ये सब चीजें लगभग लगभग पढ़ चुके थे। तो किसी भी विधेयक को पेश होने से पहले सदन की अनुमति लेनी होती है, सदन का एक विशेषाधिकार भी आ जाता है ये। ठीक है दोस्तों, ये जो पीडीएफ है ना, ये जो क्लास है, इससे अच्छा कंटेंट आपको नहीं मिलेगा दोस्तों। ठीक है, ये बहुत सारी बुक से छांट करके बनाया गया दोस्तों। ठीक है, तो इससे अच्छा कंटेंट नहीं मिलेगा, आप लोग कहीं से भी कंपेयर कर लीजिएगा। ठीक है, विधेयक पेश होने से पहले सदन की अनुमति आवश्यक होती है, परंतु गजट में अगर विधेयक गजट में प्रकाशित हो गया है तो अनुमति की आवश्यकता उसकी नहीं होती। मतलब सदन की अनुमति आवश्यक नहीं हो क्योंकि वो गजट में पहले से प्रकाशित हो गया। गजट क्या होता है? भारत का राजपत्र होता है। ठीक है, ये हो जाएगा गजट। ठीक, तो भारत में, भारत का जो राजपत्र होता है, गजट कहते हैं उसको, अगर उसमें कोई विधेयक पेश हो जाता है, विधेयक उसमें मतलब प्रकाशित हो जाता है, तो उसको सदन की आवश्यकता, सदन के अनुमति की आवश्यकता नहीं होती है, इंपॉर्टेंट है। अब विधेयक पारित करने के हेतु चरण होते हैं, तीन चरण होते हैं, ध्यान देना है। तो विधेयक पारित करने के तीन चरण कौन कौन से होते हैं, ध्यान देना है। जैसे कोई भी विधेयक होता है ना, प्रथम सदन में जाएगा। अब जैसे अभी हम लोग ये ओवरऑल देख चुके थे, अब ये ये पूरा देख चुके थे ना ये वाली, अब इसी को थोड़ा सा खोलेंगे धीरे धीरे, है कि नहीं। अब जैसे प्रथम सदन में गया, प्रथम सदन में विधेयक पर प्रस्तुत होगा, प्रथम सदन में विधेयक प्रस्तुत हुआ, प्रथम सदन से पारित हुआ, पारित होने के बाद दूसरे सदन में जाएगा, दूसरे सदन से भी पारित होगा और राष्ट्रपति के पास जाएगा। अब जब यहां पर राष्ट्रपति उसको अनुमति दे देते हैं तो कानून बन जाता है, है कि नहीं। ये चीज हो गई। अब अगली, अगले चरणों में हम इसमें भी बात करेंगे कि प्रथम सदन में जो विधेयक प्रस्तुत हुआ था, विधेयक प्रस्तुत होने के बाद क्या उन कौन सी प्रक्रियाएं हुई पारित होने से पहले, है कि नहीं, ये सब चीजें पढ़ेंगे। तो धीरे धीरे रेमना, धीरे सब कुछ हो, अलग अलग कैटेगराइजेशन किया गया है इसका, इसीलिए कि हम लोगों को याद करने में आसानी हो जाए, है कि नहीं, ये चीजें हैं। अब प्रत्येक सदन में विधेयक पारित करने की तीन प्रक्रियाएं हैं, मतलब तीन चरणों से हर विधेयक गुजरता है। कौन कौन सी तीन चरण हैं? इसको प्रथम वाचन कहते हैं, इसको द्वितीय वाचन कहते हैं और तीसरा तृतीय वाचन कहते हैं। इंपॉर्टेंट हो जाता है। प्रथम वाचन में क्या होता है, विधेयक का केवल प्रस्तुतिकरण होता है, विधेयक केवल प्रस्तुत होगा, उसमें उसके केवल शीर्षक, उद्देश्य के विषय में जानकारी देगी। जैसे हम लोग इसको इस तरीके से समझ सकते हैं, मान लीजिए कोई लड़का किसी लड़की के रिश्ता लेकर के गया, ठीक है, रिश्ता लेकर के जब वो जाएगा, लड़का लड़की के घर गया, तो पहले केवल और केवल शीर्षक पर बात होगी और उद्देश्य की पर बात होगी, नाम, पता, बस, और किस उद्देश्य से आए हैं, बस। ये प्रथम वाचन हो गया। प्रथम वाचन में सिर्फ इतनी चीजें होंगी। द्वितीय वाचन बहुत महत्वपूर्ण होता है, द्वितीय वाचन में विस्तार से चर्चा की जाती है, तब दूसरा चरण शुरू होता है। दूसरे चरण में, दूसरा चरण विस्तार से चर्चा होती है कि क्या है क्या नहीं है, फिर निर्णय लिया जाता है, कैसे निर्णय लिया जाता है अभी इसमें भी बताएंगे और शादी वाले में भी बताएंगे, रिलेट करके बताएंगे, आसान समझ में आ जाएगा, ठीक है। दूसरे चरण में विस्तार से चर्चा होती है। अब या तो प्रवर समिति के पास भेजा जाता है चर्चा के बाद, या तो संयुक्त समिति के पास भेजा जाता है, ठीक है। शादी में क्या होता है, अच्छा पहले इसको देखना, प्रवर समिति उसी सदन के सदस्य से मिलकर बनती है और संयुक्त समिति दोनों सदनों से मिलकर के बनती है, मतलब राज्यसभा लोकसभा दोनों से। और प्रवर समिति जिस समिति में पहले पास होगा, जिस समिति में पहले प्रस्तुत किया जाएगा विधेयक, उसी सदन के सदस्य से मिलकर के पास होगा, ठीक है। अब देखिए प्रवर समिति, अब लड़का बात करने गया, ठीक है, पहले तो उद्देश्य और शीर्षक पर बात हुई, प्रथम वाचन हो गया। द्वितीय वाचन में विस्तार से चर्चा होती है और प्रवर समिति के पास जाता है, मतलब अगर उसी घर के लोग मिलकर के निर्णय लेते हैं तो प्रवर समिति होगी, मतलब उसी सदन के सदस्य। अब नात बात रिश्तेदारी भी अगर मिलकर के निर्णय लेंगे प्रवर समिति के बाद, या प्रवर समिति या दोनों लोगों के मिलकर के निर्णय लेंगे, तो मतलब घर भी शामिल है और नात बात रिश्तेदार भी शामिल है, तो संयुक्त समिति हो जाती है वो, ठीक है। क्या हो जाती है, संयुक्त समिति हो जाती है। जब दोनों सदन के लोग उसमें शामिल होते हैं तो वो संयुक्त समिति हो जाती है, ठीक, ध्यान देना है। प्रवर समिति उसी सदन के सदस्य से मिलकर के बनती है, उसी सदन के सदस्य से मिलकर के बनती है और विशेषज्ञों की राय ली जाती है, मतलब उसमें विशेषज्ञों के राय के माध्यम से चर्चा होती है। प्रवर समिति में चर्चा होती है, सर्वसम्मति का निर्माण बनता है, जब मम्मी पापा भाई बहन सब मान जाते हैं कि किन किन प्रावधानों को शामिल करना है, ठीक है, या शामिल नहीं करना है या संशोधन करना है, ठीक है, तो ये सब चीजें हमको देखना है। तो किन किन चीजों को शामिल करना है, क्या लेना देना है, ये सारी चीजें हो जाती हैं, किसको शामिल करना है, किसको शामिल नहीं करना है, किसको संशोधित करना है, किन किन बातों को, ठीक है, तो ये सारी चीजों की चर्चा होती है प्रवर समिति में, ठीक है। फिर संयुक्त समिति में जाता है, मतलब नात बात रिश्तेदारियों को भी शामिल किया जाता है, दोनों सदनों से मिलकर के बनती है कौन, संयुक्त समिति। फिर उसके बाद जनता की राय के लिए भेज दिया जाता है संयुक्त समिति में। हमको ये चीज ध्यान देनी है, संयुक्त समिति में चर्चा के बाद हमको इसको जनता की राय के लिए भेजा जाता है, ठीक है। फिर अन्य लोगों से भी राय ले ली जाती है, ये बात है। अब तृतीय वाचन इंपॉर्टेंट आ जाता है। प्रथम वाचन में केवल उद्देश्य और शीर्षक पर चर्चा होती है और द्वितीय वाचन बहुत इंपॉर्टेंट होता है किसी भी विधेयक को पास होने के लिए। द्वितीय वाचन में बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, समस्त चर्चाएं द्वितीय वाचन में होती है। फिर तृतीय वाचन में केवल और केवल पास करने के संबंध में होता है, ठीक है। तृतीय वाचन आता है मंत्री या जो प्रस्तुत करता होता है, अगर सरकारी विधेयक है तो मंत्री, अगर निजी विधेयक है तो सदस्य, मंत्री के अतिरिक्त कोई सदस्य प्रस्तुत करेगा, ठीक है। प्रस्ताव को फिर पेश करता है और साधारण बहुमत से उस पर मतदान अगर हो जाता है तो लड़के की बल्ले बल्ले हो जाती है, वरना लड़के की लग जाती है, ठीक है। मतलब विधेयक पास हो जाता है या तो विधेयक फेल हो जाता है। साधारण बहुमत से अगर पास हो गया तो विधेयक पास हो जाता है, ठीक है। ये हो गया साधारण कार्यवाही। अब दूसरे सदन की कार्यवाही जो होती है दोस्तों कैसी होती है? दूसरे सदन की कार्यवाही भी प्रथम सदन की भांति होती है, मतलब दोनों सदन में इसी तरीके की, पहले सदन से पास हो गया, ये पहले सदन से पास होकर के चला गया। अब दूसरे सदन में भी यही प्रक्रिया होगी कि उसको जो है प्रथम वाचन होगा, फिर द्वितीय वाचन होगा, फिर तृतीय वाचन होगा। जब दोनों सदनों से पास हो जाएगा, ये देखिए प्रत्येक सदन में विधेयक पारित होने के तीन चरण हैं, मतलब दोनों सदनों से जब पास हो जाएगा तो दूसरे सदन से पारित हो जाएगा, तो पारित होने के बाद वो राष्ट्रपति के पास जाएगा और राष्ट्रपति जब इस पर हस्ताक्षर कर देते हैं तो बन जाता है कानून दोस्तों, ठीक है। अब हम लोग ये देख लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट पूछा जाता है कि मान लीजिए लोकसभा के विघटन पर उस विधेयक पर क्या प्रभाव पड़ता है। बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत कंफ्यूजिंग है, लेकिन कंफ्यूजिंग इसलिए क्योंकि हम बहुत सारी चीजें याद करते हैं, सिर्फ हमको इसमें दो चीजें याद रखना बस, और कुछ नहीं, तो सारे आंसर हम लोगों के सॉल्व, सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। लोकसभा के विघटन, लोकसभा विघटित होता है, हम लोग पढ़े ही हैं, ठीक है, या तो जब समय समाप्त हो जाता है तब विघटित हो जाती है, अभी जैसे 2024 का, ठीक है, या तो मंत्रिपरिषद की सलाह पर राष्ट्रपति के द्वारा विघटित कर दिया जाता है, ठीक है। ये दो कंडीशंस हैं लोकसभा के विघटन का। अब अगर लोकसभा विघटित हो जाती है तो विधेयक जो प्रस्तुत किया जाता है उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा, ठीक, ध्यान देते हैं।
अच्छा, पहले तो ये देख लेते हैं, लोकसभा का स्थगन होता है। स्थगन लोकसभा के सत्र का स्थगन कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष करता है। और सत्रावसान भी होता है, सत्रावसान कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। यह ध्यान देना है, लोकसभा के विघटन पर ही विधेयक पर नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है, विधेयक व्यपगत हो सकता है, लेकिन स्थगन और सत्रावसान का विधेयक पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है। ये चीज ध्यान देना है। अगर लोकसभा के सत्र का स्थगन हो जाता है या सत्रावसान हो जाता है तो विधेयक पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, ठीक है, ये चीज ध्यान देनी है। लेकिन अब ये ध्यान देना है विधेयक कब व्यपगत होगा। व्यपगत कब होता है? विघटन के संदर्भ में, विघटन के संदर्भ में। अब विघटन मान लीजिए लोकसभा का हो गया तो कौन कौन सी परिस्थितियां हैं जिससे विधेयक व्यपगत हो जाएगा? जब विधेयक लोकसभा में लंबित हो। अच्छा, यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है विधेयक कब व्यपगत होगा। अब पूछा जाता है विधेयक कब व्यपगत नहीं होगा। तो नहीं की बहुत सारी कंडीशंस हैं, मतलब इन दोनों कंडीशंस को छोड़ करके विधेयक व्यपगत नहीं होगा। मतलब बहुत सारी कंडीशन कंडीशंस है, तो हम बहुत सारी चीजें क्यों याद करें, हम कम याद कर लेते हैं। अब जैसे ठंडी जलधारा और गर्म जलधारा याद करनी होती है तो सब नहीं याद करते हम लोग, केवल गर्म जल, केवल ठंडी जलधारा याद कर लेते हैं, है कि नहीं? तो ठंडी जलधारा याद कर लेते हैं, शेष बची गर्म जलधारा। ऐसे ही यहां पर याद कर लेते हैं, केवल दो स्थितियां हैं जब विधेयक व्यपगत हो जाएगा। कब? जब विधेयक लोकसभा में लंबित हो। लोकसभा में अगर लंबित है, लोकसभा ने पास नहीं किया, मतलब लोकसभा में ही पड़ा हुआ है, और अगर लोकसभा का विघटन हो जाता है तो विधेयक समाप्त हो जाएगा, मतलब विधेयक व्यपगत हो जाता है, विधेयक समाप्त हो जाता है, ठीक है। एक तो लोकसभा में लंबित हो, लंबन जरूरी है उसका, यहां भी लंबित है, यहां भी लंबित, मतलब लोकसभा में भी लंबित और राज्यसभा में भी लंबित, मतलब दोनों में लंबित है तो विधेयक व्यपगत हो जाएगा। मतलब एक तो लोकसभा में लंबित है और पहला लोकसभा में लंबित है और लोकसभा का विघटन हो गया तो विधेयक समाप्त हो गया। दूसरा, दूसरी स्थिति है लोकसभा में पारित कर दिया, लोकसभा ने उसको पारित कर दिया परंतु राज्यसभा में लंबित हो गया और फिर लोकसभा विघटित हो गई तो वो विधेयक समाप्त हो जाएगा, ठीक है। मतलब ये ध्यान देना है विधेयक का लंबन होना जरूरी है। अगर विधेयक लोकसभा में लंबित है या वो विधेयक लोकसभा ने पास कर दिया, राज्यसभा में लंबित है, तो लोकसभा के विघटित होने के बाद विधेयक व्यपगत हो जाएगा, विधेयक समाप्त हो जाएगा, ठीक है। ये चीज ध्यान देनी है। मतलब अच्छा, ये तो नॉर्मल सी बात है, अगर यहां से भी पास हो जाता, राज्यसभा में भी पास हो जाता तो फिर राष्ट्रपति के पास चला जाता। अब जब राष्ट्रपति के पास चला जाता तो विधेयक काहे लंबित होता भाई? अब तो दोनों सदनों ने पास ही कर दिया, तब विधेयक विधेयक व्यपगत होगा ही नहीं। तो इसीलिए कहा जा रहा है जब लंबित होगा, जब विधेयक सदन में ही होगा, विचाराधीन होगा, तभी विधेयक व्यपगत होगा, अन्यथा नहीं व्यपगत होगा। ये दो कंडीशंस हमको ध्यान रखनी है दोस्तों, ठीक है। अब हम लोगों का अगला सेशन बजट आएगा, वार्षिक वित्तीय विवरण अनुच्छेद 112 क्या होता है विस्तार से समझेंगे। तो दोस्तों आज का सेशन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। उम्मीद करते हैं सेशन आपको पसंद आया होगा। सेशन को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले सेशन में। जय हिंद, जय भारत।